नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, कक्षा आठ की गणित की प्रखर कार्य पुस्तिका के कार्यपत्रक नंबर इकसठ और बासठ, सिक्सटी वन और सिक्सटी टू को हम इस वीडियो में हल करेंगे। तो वीडियो ज़रूर आप पूरा देखिए और अच्छे से समझिए कि त्रिभुज है उसके बारे में सारी जानकारी इस कार्यपत्रक में आपको मिलने वाली है। त्रिभुज के अवयवों की यहाँ समझ आप बना पाएंगे। यदि अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें, क्योंकि इससे आप हमारे परिवार का, यूट्यूब परिवार का हिस्सा बन जाएंगे और आपको यहाँ पर कक्षा आठ के बोर्ड परीक्षा के जो मॉडल प्रश्न पत्र है वो भी मिलेंगे। चलिए, वह त्रिभुज जिनमें सभी भुजाएं बराबर होती है क्या कहलाता भाई? समबाहु त्रिभुज कहलाता है। तो आपको यहाँ पर जो ये रिक्त स्थान है वहाँ पर समबाहु त्रिभुज भरना है। यदि एक त्रिभुज की सभी भुजाएं बराबर है तो उसके कोण भी क्या होंगे? बराबर होंगे। तो यहाँ पर आपको बराबर भरना है, बिल्कुल बराबर होंगे। यदि त्रिभुज की भुजाओं की लंबाई समान नहीं है तो उसके कोण समान नहीं होंगे। यानी यदि भुजाएं अलग-अलग है तो कोण भी अलग-अलग होंगे, यानी असमान होंगे। आप यहाँ असमान भर सकते हैं या समान नहीं होंगे भर सकते हैं। यदि किसी त्रिभुज की दो भुजाएं बराबर है तो उसके दो कोण भी बराबर होंगे। यदि किसी त्रिभुज की दो भुजाएं यदि बराबर है तो उसके दो ही कोण बराबर होते हैं, तीसरा कोण अलग होगा। ठीक है, अगला सवाल है, नीचे दिए गए त्रिभुज की मापें और मान बताएं। इसको मापना है आपको और यहाँ पर मान बताना है। यहाँ पर जो आपके पास में चंदा होगा आपकी ज्योमेट्री बॉक्स में, उसको रख करके, सॉरी मापना है, मतलब आप स्केल की सहायता से, पटरी की सहायता से इनकी भुजाओं को आपको मापना है। ठीक है ना, और चंदे की भी जरूरत पड़ेगी। तो चलिए भुजाओं को यदि मापेंगे, ए बी पहला नाम है, इन दोनों को आप मापेंगे तो दो सेंटीमीटर आएगा। तो यहाँ पर सेमी लिखा हुआ है, आपको दो लिख देना है, ज़्यादा कम आए तो वो भी लिख सकते हैं। बी सी, बी सी भुजा ये वाली है, इसको मापेंगे तो तीन सेंटीमीटर आपका आंसर आएगा, तो तीन सेंटीमीटर लिख देना है। फिर कोण ए, कोण ए कितने डिग्री का है उसके लिए आपको चंदे की आवश्यकता पड़ेगी और यहाँ पर आपको चंदे को सेट करके ये कोण मापना है। एक भुजा सीधी जो लाइन जाती है उस पर रखना है, दूसरी तरफ आपको ये लाइन दिख जाएगी। तो मैंने इसको मापा, ये 95 डिग्री आया, कितना? पिचानवे डिग्री। तो मैंने लिख दिया है, आपके कम ज़्यादा आए तो वो आप लिख सकते हैं। ठीक है, चलिए त्रिभुज एबीसी में कितने शीर्ष और कितनी भुजाएं हैं, यानी इस त्रिभुज के अंदर कितने शीर्ष है। शीर्ष देखिए यहाँ पर एक, दो, तीन, कितने शीर्ष हो गए? तीन शीर्ष। और भुजाएं कितनी है देखिए, एक भुजा, दो भुजा, तीन भुजा, कितनी भुजाएं? तीन भुजाएं। तो प्रत्येक कोण में तीन भुजाएं और तीन शीर्ष ही होते हैं, क्योंकि त्रिभुज का मतलब यही है कि तीन भुजा, ठीक है, और उसमें तीन शीर्ष ही होंगे। अगला है, नीचे दिए गए त्रिभुज में कुछ बिंदु दिए गए हैं, कहाँ स्थित है ये बताना है। चलिए यहाँ पर ए बिंदु का पूछा है, कौन सा ए? ए यहाँ पर देखिए कहाँ है, त्रिभुज के ऊपर यहाँ शीर्ष पर, तो त्रिभुज के शीर्ष पर स्थित बिंदु है। ठीक है, सबसे ऊपर कह सकते हैं या शीर्ष पर कह सकते हैं। दूसरा बिंदु पूछा है आर, कौन सा पूछा आर, यहाँ देखिए आर कहाँ है? ए सी पर त्रिभुज के बाहर, यानी भुजा ए और सी पर त्रिभुज के बाहर की ओर है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको लिखना है ए सी भुजा पर त्रिभुज के बाहर। अगला बिंदु पूछा है क्यू, क्यू बिंदु यहाँ कहाँ है? देखिए बी और सी भुजा पर त्रिभुज के अंदर है, बी सी भुजा पर त्रिभुज के अंदर। इस तरह से आपको भरना है और जानकारी रखनी है। अगला है दिए गए त्रिभुज की माध्यिका रेखाखंड कौन सा है? तो माध्यिका आपको पता है जो होती है बीचों बीच, सामने वाले कोने से बीचों बीच रेखा को दो भागों में बांटे, उसको कहते हैं माध्यिका। तो यहाँ पर माध्यिका रेखा का नाम क्या होगा? ए और डी। तो ए डी यहाँ पर ग में आया हुआ तो ग आपका राइट आंसर है, ग आप इस तरह से भर देंगे, ठीक है। तो माध्यिका रेखा ये है, आप समझ गए होंगे। अगला है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। एक त्रिभुज की कितनी <coughs> माध्यिकाएं हो सकती है? तो तीन हो सकती है। देखिए एक यहाँ से, एक यहाँ से, एक यहाँ से, तीन अधिकतम माध्यिकाएं हो सकती है, तो आपको यहाँ लिखना है तीन। अगला है त्रिभुज की प्रत्येक शीर्ष से क्या खींची जा सकती है? तो इसको प्रत्येक शीर्ष से जो खींचते हैं उसको माध्यिका कहते हैं, तो माध्यिका लिखना है। त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है? तो हमेशा 180 डिग्री ही होता है। त्रिभुज के तीनों ही कोण है, इनका मान यदि अपन निकालेंगे तो 180 डिग्री आएगा। तो इस तरह से आपको इस कार्यपत्रक को करना है। उम्मीद है आपको त्रिभुज के बारे में बहुत ही अच्छी जानकारी मिल गई। अब चलते हैं कार्यपत्रक 62 की तरफ। भुजाओं के आधार पर त्रिभुजों के वर्गीकरण की समझ। निम्नलिखित तालिका में त्रिभुज की भुजाओं के माप दिए गए हैं। माप के आधार पर त्रिभुजों को समबाहु, समद्विबाहु, विषमबाहु त्रिभुज में वर्गीकृत कीजिए, ठीक है। यहाँ समबाहु, विषमबाहु और उसमें बांटना है। तो समबाहु कौन सा होता है? सबसे पहले जिनकी तीनों भुजाएं समान हो। समद्विबाहु जिसमें दो भुजाएं एक जैसी हो, एक अलग हो। विषमबाहु तीनों ही अलग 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 हो, ठीक है ना, उसको कहते हैं। और समबाहु के अंदर तीनों ही भुजाएं एक जैसी, ठीक है। चलिए पहला है भुजाओं का माप, चार सेमी, पाँच सेमी, छह सेमी, तीनों ही क्या है? अलग अलग है, तो विषमबाहु त्रिभुज लिखेंगे। सात सेमी, सात सेमी, सात सेमी, तीनों ही क्या है? एक जैसी है, तो समबाहु त्रिभुज लिखेंगे। छह सेमी, पाँच सेमी, छह सेमी, दो एक जैसी, छह छह सेमी वाली, तो समद्विबाहु होगा, ठीक है। अगले में है सात पॉइंट दो सेमी, सात पॉइंट दो सेमी, दो एक जैसी है, तीसरी अलग है, तो समद्विबाहु त्रिभुज होगा, ठीक है ना। तो इस तरह से आपको लिखना है। अगला है नीचे दी गई त्रिभुज को पहले अनुमान लगाकर और पुनः माप कर त्रिभुजों को वर्गीकृत करना है। तो यहाँ पर इसको जब अपन अनुमान लगाएंगे तो अपन को दिख रहा है कि ये भुजा अलग है, ये अलग है और ये बड़ी है, बहुत ज़्यादा बड़ी है, ठीक है। तो इसका नाम विषमबाहु हो जाएगा। इसको आप देखोगे तीनों ही भुजाएं हैं वो सेम है, एक जैसी नजर आ रही है, तो इसका नाम समबाहु हो जाएगा। इसका आप देखोगे ये और भुजा दोनों सेम है, जबकि ये भुजा अलग है, तो इसका नाम समद्विबाहु हो जाएगा। इसको भी देखोगे तीनों ही भुजाएं एक जैसी नजर आ रही है, तो समद्विबाहु हो जाएगा, ठीक है ना। तो इस तरह से आपको इनको भुजाओं को अनुमान लगाना है और माप करके भी आप लिखोगे तो भी सेम ही आएगा। अगला है त्रिभुज को पहचानिए और उसके भुजाओं के आधार पर वर्गीकरण कीजिए। यहाँ भी आप देख सकते हैं आराम से दो सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर, तीनों का ही समान है, तो समबाहु त्रिभुज। तीन सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर, सात सेंटीमीटर, तीनों ही क्या है? अलग अलग है, तो विषमबाहु त्रिभुज।
तीन फीट, पाँच फीट, तीन फीट, दो भुजाएं सेम है तो समद्विबाहु त्रिभुज, ठीक है, इस तरह से। अगला दो इंच, दो इंच, तीन इंच, दो भुजाएं समान है, क्या हो जाएगा? समद्विबाहु। चार फीट, चार फीट, चार फीट, सभी क्या है? समान है, समबाहु। आठ इंच, नौ इंच, सात इंच, तीनों ही क्या है? अलग अलग, तो विषमबाहु, ठीक है। इस तरह से आपको भुजाओं के आधार पर त्रिभुज तीन प्रकार के होते हैं, समझ में आ गया होगा, समबाहु, समद्विबाहु और विषमबाहु। और किसे कहते हैं ये भी आप अच्छे समझ गए हैं। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक करें, यानी अंगूठे वाला निशान दबाएं और अपने दोस्तों तक शेयर भी करें। धन्यवाद।